अगर हम सही हैं तो गलत करने वाली की जीवा खींच लेंगे। लसकर भी तुम्हारा है, सरदार भी तुम्हारा है, तुम सच को जूट लिख दो, अगबार भी तुम्हारा है, कई फर्जी मुकद में लिख दे उन्होंने। महामानों प्रधान मंतरी होते हुए भी वक्त लगता है। लेकिन जब जब जुल्म करेगा सत्ता की गलियारों से चप्पा चप्पा गुण जुठेगा इंकलाब के नारों से जो अन्यदाता को मार सकता है वो देश की 135 क्रोड जनसंकिया को कभी भी ऐसे मुठी में पकड़ के कुचल सकता है नमशकार मैं सिखा आप सभी का जनीत आवाज में स्वागत करती हूं आजकल तमाम मुद्दे चलने जिसे किसानों को लेके पहलवानों को लेके और उन सब के बीच में बहुत तमाम चेहरे चर्चित हुए कलीम सेख और ना जाने सुभम और बहुत सारे लोग आए और बहुत सारे लोग चले भी गए लेकिन एक ऐसा चेहरा जो बहुत वाइरल हुआ बहुत पॉपुलर हुआ और मिलियनों में उसके जो हैं वीडियो गए लेकिन वह हर हमेशा हर उस मुद्दे को लेके उठाता था जो समाज के हित के लिए होता था जी हम किसी और की बात नहीं हम अन कू करते हम से और तमाम चैनल से कि अके अनुराय हो जाशा cloudy महीने से कहा गायब हो गया तो मेरे साथ है पयानवांहों से बाचीत करेंगे कि कहान थने गोजा इतने दिनों से देखिए कि जब सरकार को उनकी बुराई रास नहीं आती है तो वह कहते हैं कि इनको दबाने की इसकी जब जब जुल्म करेगा सत्ता की गलियारों से चपपा चपपा गुण उठेगा इंकलाब के नारों से या नुराक को दबा सकते हैं और किसी को उठाता है वह अचानक से चुप हो गया मेड़म वह चाहते हैं दलाली करें हमसे दलाली होना पाएगी वह चाहते हैं हिंदुस्तान छोड़ने अब भूत के डर से मकान छोड़ने हम सरकार की चाटुकारता नहीं करेंगे जब तक भारतिये जनता पार्टी वास्तविक करतें ना संभद्ण की बात करतें वो शृफव स्रीप मित्रवाद की बात करते हैं परिवार्वाद की बात करतें तो क्या इतने दिनों तक आप को जएल में थे कहां थे बहुत लोग कहते हैं बहुत पिटा गया अनुराग को तमाम तरीकी की बाते उठा रहें देखिए हम हनमान जी तो है नहीं कि छातीच चीर के दिखा देंगी कि भीया देख लो 39 तरीक को देर रात के यहां से उठाया गया 30 को हम वहां से पहुचे 30 को संडे था और फिर एक तारीक को अमारी जवानत हो गई कुछ दिक्कत आई वहां पे दिक्कत कि आप जो ले जा रहे थे कह रहे थे कि भाजपा वाले का विरोध काहे करते हो जितने भी ब्राहमने भाजपा में हैं तुम भाजपा का विरोध काहे करते हो तो उन्हें का ब्राहमन का मतलब होता है ब्रहमांड की सत्यता को दिखाना य नहीं होता कि चाप लूसी करो लेकिन अब ही है न मैटम कि लसकर भी तुम्हारा सर्दार भी तुम्हारा तुम सच को जूट लिख दू अगवार्वी तुम्हारे की फर्जी मुकदमे तो मितलब साथ जने थे गाड़ी में तीन उतने उतर के आए कि सर आपको बुला रहे है तुब फिर जैसा हम उठे तो दो लोगों ने हमारे बाहों को पकड़ लिया बोले कि हम क्राइम परांच से हैं तो उबने कि अगर में गलत नहीं הוא तो चाहे मोधी जी हो या योगी जी हो ऊतर प्रदेस की कि पोई कहीं की फी पूली सुझ दर्ने की आऊ सकत니다 किसी को भी संविधान में इतनी ताकत है मैडम कि अगर हम सही हैं तो गलत करने वाली की झीवा लेकिन आपको तो साइद इसलिए पकड़ा गया क्योंकि आप मोदी जी और योगी जी के खिलाफ बोलते हैं उनके नीतियों के खिलाफ बोलने की हिम्मत ही और है और रहेगी जब तक वो किसानों की गरीबों की बेटियों की आवाज ने उठाएंगे तब तक अंधुराग ब महामानो प्रदान मंतरी होते हुए भी वक्त लगता है चापन इंच का सीना होते हुए भी समय लगता है आप लोग तो कहते हो कि मोदी जी सेर हैं तब भी मैटम समय लगता है अरे सेर तो एक बार में दाड़ के निगल जाएगा लोगों को तो कानून पे भरोसा नहीं रहा अरे सेर तो एक बार में दाड़ के निगल जाएगा लोगों को तो कानून पे भरोसा नहीं रहा कानून पे और समवेधान पे मैटम हमें भरोसा था तभी तो हम यहाँ बैटके फिर बोल रहे हैं अगर कानून ना होता समवेधान ना होता तो अपनी मनमानी का यह हल चलाते यह मन की बात नहीं मनमानी की बात करते हैं तो प्रधान मंतरी जी को चाहिए कि बेटियों को जल्द ही नयाय मिलना चाहिए लेकिन उस पे हो चाहते हैं कि हमारी पार्टी का कोई दूर दूर तक अगर भाटपा से आपको कोई संबंध है आप कितना भी बड़ा जुर्म कर आपको बचाने के लिए कारी करता से लेके और सबसे बड़े पद पर साहब बैठे हैं वो तक आपको बचाने के लिए मजबूर हो जाएं परसाशन से सत्ते धारीों से तब यह हश्र होता है जैसे कि अनुरा गोज़ा को ले के जाया गया पुलीस परसाशन के दोरा यूपी पुलीस के दौरा और इने बकाइदा ये भी कहा गया कि आप सब के खिलाब बोलिए लेकिन योगी और मोदी के खिलाब मत बोले एक चीज बताइए मेडम सत्ता में कौन है भाजपा है हम सरकार राहूल गांधी यत्य जस्बी यादों से तो नहीं न पूछेंगे वोट दिया मोदी जी को मोदी जी अगर हमसे वोट न मांगे बीजेपी हमसे और हमारे देश के 135 क्रॉंड लोगों से वोट मत मांगे मैं गैरंटी लेता हूं कोई सवाल नहीं पूछे रहे हैं ये भी है प्रस्ण की जब सत्ता में बीजेपी है तो राहूल गांधी से कौन सवाल मालूम है ताना चाहिए ना बोलने का अधिकार ना चलने का अधिकार ना कपड़ा पहनने का अधिकार है नहीं हंसने का अधिकार है अधिकार है तो मोदी जीवाह मोदी जीवाह करें अपने कप्रे में क्यों ऐसा देख लिया क्या देख लिया में अभी आपने मंदिरों व लाल भादु सास्त्री जी थे एक हाधसा वो अन्होंने स्टीफा दे दिया क्या असुनी बैस ranges quick को स्टीफा नहीं देना क्या आज़िए लेगिन वे Сनी ने किखाने के लिए असुनी बेशनों जी नहीं जाते हैं मोदी जी भईया दिखाना शुरू कर देते हैं तो मेडम बताइए आप इस्तीफा किसको देना चाहिए तो प्रधान मंत्री से इस्तीफा लेंगे बिल्कुल इस्तीफा उन्हीं को देना चाहिए क्योंकि जब रेल मंत्री अपना काम नह तो मतलब महाराज आप सोख सभा में गए थे साधी विवाह में तो गए नहीं थे कि अगर ना चलता तो काम न बनता प्रदान मंत्री जी ही करेंगे मेडम कपड़ा बदलेंगे कूलर चलूएंगे प्रधान मंत्रीक को सरमानी जी है ऐसा मतलब महामानों प्रधान मंत्री 56 निंच्वाला हो गया है कि उसे कुछ दिखता ही नहीं है तो लोग कुछ लोग कह रहे हैं कि इसमें गलती किस की है सवाल उठा रहे की कौन है सरकार की कैसे गलती है अच्छा मैं एक चीज बताइए रेलोवे में कितने पद खाली है डेढ़ लाक से जादा पद भी यहां पर खाली है अगर रेलोवे का सारा पद भरा होता तो आज हाथसा होता कुछ लोग कह रहे हैं कि इसके बजस है यति लिकार नंकारी किसको है है जानकार है जानकारी फिर आपकि फैर्थान मंतरी हैं, भाकि कैसाथ इसका सब्सक्राइब कांग्रेश भी क्लें मांडेना है, कांग्रेश भी जाइव एय। लिए सब्सक्राइब फिर पूल गिर गया उससे लोग कह रहे हैं लेगन कुछ लोग ये वह पूल बनने की जिम्मेदारी धेके दारवा मेडम कहा जाएगा हूँ धेके दरवा नेय पैसा लिया तो कहां जाएगा भाईया पैसा पाइसा नितिज कमार ने लोगों ने सवाल उठाया कि भागलपूर में एक पुल गिरा था जिसको प्रधार मंत्री मोधी ने वहां पर जाके उद्गाटन भी किया था जहां पर मोधी जी उद्गाटन करके आए दूसरा बंदा कोई चड़ाई नी वह इसे गिर गया खोखला पुल जैसे खोखले प्रधान मंत्री है न चपनिंच वह इसे खोखला पुल भी तयार करवाते है कि हम तो बनवाने का काम करते हैं तोड़ने का काम तो भाजबा करती ह मेडम आपको नहीं पता है सरकार उन्होंने वह बताया ना सरकार हमने महाराष्टी में बनाई तोड़ने का काम किस ने किया हैं बताइए उत्रा खंड में सरकार हमने बनवाई थी हैं तोड़ने का काम किस ने किया था बताइए मड़ परदेश में सरकार हमने बनवाई थी जो कह चुक है प्धिश्प्र्ता प्यादब ने भी कहा है तमाम जो बिहार की राजनीती है वो गर्म हो रहे हैं कि और अभी आप लोगों बता दे कि तमाम जो छोटी चोटी पार्टियां हैं अपने अपने छेत्र में जैसे कि सापा बसपा और आरजेडी जडियू ये तमाम पार्टी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस सब एक जूट होने की बात कह रही है कि मिलेंगे तब भाजपा को तोरा जा सकता है आप इस पे क्या कहें अंग्रेजों से लड़ने के लिए और संग्रेजों से लड़ने के लिए अगियला भगत सिंग और अनदाता मार रहे हैं तो यह क्या कह सकते हैं जो अनदाता को मार सकता है वो देश के 135 क्रोड जन संक्या को कभी भी आईसे मुठी में पकड़ के कुछल सकता है अनुराग आपको क्या लगता है इतने दिनों में जो कुछ हो रहा है क्या इसे 2024 में परिवर्तन होगा तो हमने अनुराग से तमाम मुद्धे पे बात की जो चल रहा है अब एक डिर मैने से डिर मैने से अनुराग नहीं थे इनकी अपनी कुछ जिंदगी नीजी जिंदगी में कुछ चल रहा था जिसा कि हमने आपको बताया और आगे भी हम अनुराग की इंटर्व्यू करेंग उन तमाम मुद्दों पे बात करेंगे हलाकि आज हमने उन तमाम मुद्दों पे बात किया इन्होंने का कि 2024 में सक्ता जरूर बदलेगे आप लोग की क्या रहा है पुरी खबर पे